Rajasthan में दो सीटें बड़ी हॉट होने वाली हैं, एक पूर्व में और एक पश्चिम। तो ये जो गर्मी है पूर्व से पश्चिम के बीच में पूरे Rajasthan के चुनाव में एक अलग ही रंग दिखा रहे हैं। रंग एक तरफ भगवा है, दूसरी तरफ हरा है। जी हाँ, बात करेंगे तिजारा और पोकरण सीट की। तिजारा सीट पर बीजेपी से प्रत्याशी हैं बाबा बालकनाथ। बाबा बालकनाथ प्रत्याशी रह चुके हैं, अलवर से लोकसभा के सांसद हैं और बीजेपी के फिलहाल प्रत्याशी हैं। इनके सामने जो प्रत्याशी उतारे गए हैं इमरान खान, कहानी गजब की है। ये इमरान खान 2019 में लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं बसपा के टिकट पे, छप्पन हजार के आसपास वोट लाते हैं। हालांकि बड़े अंतर से चुनाव हारे थे। भंवर जितेंद्र सिंह कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव जो है, भोपाल मध्य प्रदेश के प्रभारी हैं फिलहाल चुनाव में, और इनको सात गारंटी के प्रचार वाली जो स्कीम आई है सात गारंटी वाली, उसमें Jaipur संभाग का प्रभारी भी बनाया हुआ है। Rajasthan के चुनाव को करीब से देख रहे हैं, Rajasthan मूल के हैं। भंवर जितेंद्र सिंह अलवर से सांसद रह चुके हैं, देश के रक्षा राज्य मंत्री भी रहे हैं। तो भंवर जितेंद्र सिंह के सामने इन्हीं इमरान खान ने बसपा से चुनाव लड़ा। उसके बाद बसपा ने जो सूची जारी की उसमें इमरान खान को विधानसभा तिजारा का प्रत्याशी बना दिया। अब कांग्रेस ने कहा नहीं जी, ये, ये तो हमारे प्रत्याशी हैं, और कांग्रेस ने उसी इमरान खान को टिकट दे दिया तिजारा से। संदीप यादव का टिकट काट गए। अब संदीप यादव बड़ी टेंशन में, तनाव में है कि क्या हुआ है ये। और बाबा बालकनाथ वर्सेस इमरान खान, आज योगी आदित्यनाथ वहां आए, उस सभा में उन्होंने संबोधित करते हुए कहा
जिस व्यक्ति को भेजी है वो अपने बारे में बड़ी बड़ी उपमाएं लगाता है। हमने भी सुना है भाइयों बहनों, तालिबान का उपचार तो बजरंग बली की गदा ही है। देख रहे हैं ना इस समय गाजा में इजराइल तालिबानी मानसिकता को कैसे कुचलने का काम कर रहा है, सटीक एकदम निशाना मार मार करके। भाइयों बहनों, अराजकता और गुंडागिर्दी या आतंकवाद।
कि तालिबान का इलाज हनुमान की गदा के पास है। इशारों इशारों में क्या कहना चाह रहे हैं, चुनाव हिंदू वर्सेस मुस्लिम होने वाला है। ऐसे में योगी आदित्यनाथ की सभा और इस तरह का बयान क्या मायने रखता है Rajasthan की राजनीति में, देखने वाली बात होगी। क्योंकि जो बाबा बालकनाथ हैं वो एक मठ के महंत हैं और उनके गुरु चांदनाथ भी सांसद रहे हैं 2014 में लोकसभा से, लोकसभा के सांसद अलवर से। तो बालकनाथ वर्सेस इमरान खान क्या नतीजा निकलेगा? यहाँ बसपा के भी प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। तिजारा जो है वो सीट बसपा के कब्जे में थी पिछली बार, इस बार क्या रहेगा, कांग्रेस या बीजेपी। यहां से इमामुद्दीन खान जो है वो दुर्रू मियां जिनको कहते हैं, वो लोहारू के पूर्व नवाब परिवार से हैं और दुर्रू मियां का टिकट काट करके ऐसा माना जा रहा था कि संदीप यादव जो कि बसपा से आए हैं, कांग्रेस ज्वाइन की है और उनको टिकट दिया जाएगा। राजेंद्र गुढ़ा के दोस्त हैं, ऐसे में टिकट तो कैसे ही दे देती पार्टी और नहीं ही दिया। और राजेंद्र गुढ़ा कहते भी हैं कि इस, इनको एक ऐसे जो है वो प्रकोष्ठ का अध्यक्ष बनाया हुआ है जिसका नाम ये पूरा उच्चारित नहीं कर सकते, इसका मतलब भी नहीं पता है। खैर, कहने वाली चीज़ें ये है, प्रकोष्ठ, आयोग और ये जो बनाए जाते हैं राजनीतिक उपकृत करने वाली पोस्टें हैं, इनका आप सभी हश्र जानते हैं, क्योंकि आज खिलाड़ी लाल बैरवा उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा दिया है अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के पद से। खिलाड़ी लाल बैरवा का कहना है कि साहब आयोग को संवैधानिक दर्जा नहीं दिया गया। आयोग को संवैधानिक दर्जा विधानसभा की ओर से प्रस्ताव होता। खिलाड़ी लाल बैरवा विधानसभा जब पूर्ण हुई थी तभी ये इस्तीफा दे देते कि वो नहीं करवा पाए, लेकिन जैसे ही बैरवा का टिकट कटा, पायलट खेमे से हैं, सचिन पायलट का आभार जताया है हालांकि उन्होंने, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उन्होंने ये कहा टिकट कटने के लिए नहीं दे रहा, लेकिन आदि सॉरी दलित समाज के लिए मैं कुछ कर नहीं सका, आयोग को संवैधानिक दर्जा नहीं दिला सका। उन्होंने अशोक गहलोत की गारंटी वाली स्कीम्स पे भी सवाल उठाया और बोले जब आपने ये गारंटी दी थी कि अनुसूचित जाति आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया जाएगा, ऐसे में नहीं दिया गया और मैं इससे इस्तीफा देता हूं। तो बड़ी बड़ी बात यह है कि चुनाव में जो दलित वोट बैंक है वो आजाद समाज पार्टी प्लस आरएलपी अलग ले जा रही है। उसके अलावा एआईएमआईएम ने भी प्रत्याशी उतारे हैं, पाली सीट से भी प्रत्याशी की घोषणा की है। इससे पहले वो हवा महल से घोषणा कर चुके हैं। वहाँ के जो जमील खान हैं प्रदेश अध्यक्ष, उनकी गाड़ी पे कल हमला जैसी कोई एक वारदात भी सामने आई है। लेकिन इस बार एआईएमआईएम फिलहाल थोड़ी ढीली है, लेकिन चुनाव में उनका भी एक अलग रंग देखने को मिलेगा। जैसे कि उसके सदर जो है असदुद्दीन ओवैसी, वो आए थे और उन्होंने ये कहा था कि वो बड़ी शिद्दत से Rajasthan का चुनाव लड़ेंगे। बारह मुस्लिम प्रत्याशियों को टिकट दे चुकी हैं अब तक कांग्रेस। पिछली बार नौ विधायक थे जिसमें जो है वो कांग्रेस ही के खेमे में थे सारे। इससे पहले 2013 में मात्र दो विधायक थे, हबीबुर रहमान और यूनुस खान। यूनुस खान का क्या होगा, क्योंकि टोंक जो कि मुस्लिम बाहुल वाली सीट है वहां से सचिन पायलट ने नामांकन भर दिया है। क्या सामने यूनुस खान होंगे या कोई और होगा, ये बड़ी देखने वाली बात होगी। यूनुस खान मांग रहे हैं मकराना से। आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि यूनुस खान जैसा सुरेंद्र गोयल ने किया है वैसा ही कर लें। नागौर सीट से प्रत्याशी हो सकते हैं, बड़ा एक है, क्या हो सकते हैं सवाल है, देखना है। भविष्य के गर्त में छुपा है कि कौन किधर जा सकता है। तो दूसरी सीट की जिसकी हम बात कर रहे थे वो है पोकरण। महंत Pratap puri गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष रहे हुए पहले और उनके सामने है saleh mohammad. saleh mohammad भी धर्मगुरु हैं मुस्लिम समुदाय के और इधर ये तारातरा मठ के प्रमुख हैं स्वामी Pratap puri. तो स्वामी Pratap puri और नारेबाजी, धार्मिक उन्माद जैसी स्थिति पिछली बार भी हुई थी, इस बार भी जो गर्माहट है वो चुनाव में नजर आएगी निश्चित तौर पे। और Pratap puri और saleh mohammad का चुनाव भी फंसा हुआ है। चुनाव तिजारा में भी हिंदू वर्सेस मुस्लिम जो माहौल वाला होगा। ऐसे में चुनाव आयोग की ओर से कई तरह की सावधानियां बरती जा रही है, कई तरह की ताकीद की जा रही है। देखना है कि पूरे rajasthan में इन चुनावों का, इन सीटों का क्या असर पड़ेगा। इस पर नजर बनाए रखने के लिए आप सब्सक्राइब करें thinq 360।